नमस्कार। आज हम पढ़ेंगे मानव भूगोल का अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ संबंध भाग दो। पिछला जो लेक्चर था उसमें हमने इसी विषय का, इसी जो टॉपिक का प्रथम भाग पढ़ा था, जिसमें हमने मानव भूगोल का विभिन्न सामाजिक विषयों जैसे कि अर्थशास्त्र, राजनीति विज्ञान और इतिहास के साथ किस प्रकार मानव भूगोल संबंधित है, किस प्रकार ये एक दूसरे के पूरक हैं और परस्पर अंतर संबंधित है, या इनका अध्ययन किस प्रकार आपस में इनको जोड़कर इंटर रिलेट करके किया जाता है। आज हम उसी कड़ी में ये देखेंगे कि जो अन्य सामाजिक विज्ञान है वो किस प्रकार मानव भूगोल से संबंधित है। मानव भूगोल एवं समाजशास्त्र। सामाजिक जीवन, व्यापार तथा सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन जिस विषय में किया जाता है उसे समाजशास्त्र कहते हैं। समाज का मुख्य घटक मनुष्य है। मनुष्य निर्मित समाज अलग अलग जातीय संगठनों में विभाजित है, जिसके भिन्न भिन्न रीति रिवाज एवं परंपराएं पाई जाती है। इस प्रकार सामाजिक तत्वों के ज्ञान के लिए भूगोल का ज्ञान अति आवश्यक है। बात करते हैं हम समाजशास्त्र की। सभी जानते हैं समाजशास्त्र वह विषय या वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। अब इसका जो उदय किस वजह से हुआ कि मनुष्य ने समूह में रहना शुरू किया और समूह में रहते उसने एक समाज का निर्माण किया और मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और सामाजिक प्राणी होने के नाते वो जो जो गतिविधियाँ करता है या क्रियाएं करता है वो सभी उसकी सामाजिक क्रियाएं कहलाती है और उन क्रियाओं का अध्ययन जिस विषय, जिस विज्ञान में किया जाता है उसे समाजशास्त्र कहा जाता है। हम बात करें समाज की तो समाज का मुख्य घटक क्या होता है? मनुष्य है, मानव है निश्चित रूप से। और मनुष्य निर्मित समाज अलग अलग जातीय संगठनों में भी विभाजित है, जिसके भिन्न भिन्न रीति रिवाज हैं, परंपराएं हैं। एक क्षेत्र से जैसे दूसरे क्षेत्र में जाते हैं, सामाजिक जो संगठन है, सामाजिक रीति रिवाज है, परंपराएं हैं, उनमें चेंजेज परिवर्तन आने लग जाते हैं। और अब हम जब देखें कि जब हम सामाजिक तत्वों की बा, बात करते हैं तो उसके लिए भूगोल का ज्ञान आवश्यक आवश्यक क्यों है कि कहीं पर भी कोई भी क्षेत्र है वहाँ पे यदि कोई भी परंपरा का विकास होता है, कोई रीति रिवाज का विकास होता है या उनका खान पान है, उनका पहनावा है, वो निश्चित रूप से वहाँ के जो प्राकृतिक जो परिस्थितियाँ हैं, जो सांस्कृतिक परिस्थितियाँ जो है वो प्रभावित, उनसे प्रभावित होती है। जैसे बात करें हम कि जो यदि खान पान की बात की जाए तो जो क्षेत्र लो, जो क्षेत्र ऐसे हैं जो कि समुद्र किनारे हैं तो वहाँ का जो खान पान है वो निश्चित रूप से किस प्रकार का होगा? जो समुद्री जो भोजन है उस पर आधारित होगा। जो मैदानी क्षेत्र है तो उनका जो खान पान कैसा होगा? कृषि जो फ़सलों पे आधारित होगा। यदि बात करें पहनावे की तो ये जो लोग पहाड़ी पर्वतीय क्षेत्रों में रहते हैं तो वे ऊनी कपड़े जो है वो यूज़ करते हैं। मैदानों में जो रहते हैं वो जो सूती वस्त्र यूज़ करते हैं। तो इस प्रकार जो है मनुष्य का जो रहन सहन है, उसका खान पान, पहनावा, रीति रिवाज जो है वो जो प्राकृतिक या परिस्थितियाँ उनसे प्रभावित होते हैं। इसलिए यदि हम समाजशास्त्र का अध्ययन करते हैं, वो निश्चित रूप से भूगोल पर आधारित होता है। मानव भूगोल विभिन्न मानव समाजों का अध्ययन क्षेत्र विशेष के भौगोलिक परिवेश में करता है। जब हम बात करते हैं मानव भूगोल की तो मानव भूगोल भी क्या कर रहा है? मानव भूगोल मानव समाजों का ही अध्ययन कर रहा है, क्योंकि वह मानव समूह का अध्ययन करता है और मानव समूह है क्या है? एक प्रकार से समाज ही है। तो विभिन्न मानव समाजों का अध्ययन क्षेत्र ही है जो मानव भूगोल का विषय है, लेकिन वो जो अध्ययन कर रहा है वो उस क्षेत्र विशेष के जहाँ पे वो मानव समाज रह रहा है, मानव समूह है रह रहा है, उसका अध्ययन उस क्षेत्र के भौगोलिक परिवेश के संदर्भ में करता है। इसी प्रकार समाजशास्त्र मनुष्य की विभिन्न सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन क्षेत्र विशेष की भौतिक परिघटनाओं के परिवेश में करता है। समाजशास्त्र वो भी क्या करता है, मनुष्य की सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन तो कर रहा है, लेकिन वो अध्ययन किस प्रकार कर रहा है, क्षेत्र विशेष की जो भौतिक परिघटनाएँ हैं उनके परिवेश में करता है। अरे जनसंख्या, ग्रामीण एवं नगरीय बस्तियाँ, समाज के विभिन्न वर्गों का संगठन एवं कार्य आदि ऐसे कारक हैं जिनका अध्ययन मानव भूगोल एवं समाजशास्त्र दोनों विषयों में प्रमुखता से किया जाता है। बात करें जनसंख्या की, तो जनसंख्या जो है वो समाजशास्त्र का अभिन्न अंग है, उसी प्रकार मानव भूगोल का भी अभिन्न अंग है। ग्रामीण एवं नगरीय बस्तियां हैं, ये भी जो है मानव भूगोल का ही एक अंग है और समाजशास्त्र में भी इसका अध्ययन किया जाता है। तो कुछ ये कुछ ऐसे जो टॉपिक हैं जो कि कॉमन है, जो कि समाजशास्त्र में भी अध्ययन किए जा रहे हैं, प्लस मानव भूगोल में भी इनका अध्ययन किया जाता है। और भूगोल एवं समाजशास्त्र दोनों ही विषय हम देखें तो मानवीय गतिविधियों एवं उनकी परिस्थितियों के अध्ययन का ही प्रमुख केंद्र है। तो हम कह सकते हैं इस आधार पर कि समाजशास्त्र का अध्ययन मानव भूगोल के बगैर नहीं किया जा सकता और मानव भूगोल समाज के अध्ययन के बगैर अधूरा रहेगा।
अगला जो विषय है वो है मानव विज्ञान, नृशास्त्र और मानव भूगोल किस प्रकार आपस में जुड़े हुए हैं। मानव विज्ञान के अंतर्गत मुख्य रूप से विभिन्न मानवीय प्रजातियों की उत्पत्ति एवं विकास, उनका वितरण, कार्यकुशलता, भाषा, धर्म, रीति रिवाज आदि सांस्कृतिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। जब हम बात करें मानव विज्ञान किस प्रकार का विषय है तो मानव विज्ञान मुख्य रूप से विभिन्न मानवीय प्रजातियाँ जो है, जैसे हमने देखी है, मानव भूगोल में भी हम प्रजातियाँ पढ़ते हैं, कॉक्साइड है, निग्रोइड है, मैंगलोइड्स हैं। तो ये जो प्रजातियाँ पढ़ते हैं और इन्हीं प्रजातियों का अध्ययन जो है वो मानव जो विज्ञान है उसका प्रमुख जो आधार है। तो प्रजाति उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, उनका विकास कैसे हुआ, उनकी भाषा, उनका वितरण वो कहाँ कहाँ पाई जा रही है, भाषा, धर्म, रीति रिवाज आदि सांस्कृतिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। मतलब मानव विज्ञान मनुष्य के विभिन्न सामुदायिक वर्गों तथा उनके व्यवहारों का विज्ञान है। मनुष्य का उद्भव एवं विकास कब और कहाँ हुआ, कैसे हुआ, इन तत्वों का वैज्ञानिक अध्ययन ही मानव विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य है। इसके साथ ही मानव भूगोल मनुष्य की इन्हीं क्रियाओं से संबंधित है। मानव विज्ञान की हम बात करें तो उसमें क्या अध्ययन करते हैं, मनुष्य उद्भव कैसे हुआ, कहाँ पे उसकी उत्पत्ति हुई, जैसे नियंत्रण मानव है, ये जो मानव जो है वो कहाँ पे उनका विकास हुआ है, सबसे पहले मानव जो है उसके जो अवशेष मिले हैं वो कहाँ पे मिले हैं, विकास कैसे हुआ उसका, जो क्रमिक विकास हुआ है जो मानव का वो किस प्रकार से हुआ है। तो इन सभी का अध्ययन मानव विज्ञान में किया जाता है। और जब मानव भूगोल का अध्ययन करते हैं तो अब देखते हैं मनुष्य की इन्हीं की मनुष्य उद्भव कैसे हुआ, उसकी प्रजातियाँ, उनका विकास किस प्रकार वो प्रजातियाँ वितरित है, यही मानव भूगोल के अध्ययन का क्षेत्र है। तो मानव भूगोल मानव विज्ञान का अध्ययन क्षेत्र जो है वो क्या है, कॉमन है, मिलता जुलता है। मानव भूगोल में देखते हैं विश्व के विभिन्न प्रदेशों में निवास करने वाले मानव प्रजातियों की उत्पत्ति, उनका विकास, वितरण आदि कारकों का भौगोलिक पृष्ठभूमि में अध्ययन किया जाता है। मानव भूगोल जो है उसमें किस हम जब अध्ययन करते हैं हम देखते हैं, हम उसमें विभिन्न मानव प्रजाति उत्पत्ति देखते हैं, उनकी उत्पत्ति सिद्धांत के बारे में हम पढ़ते हैं, उनका विकास है, उनका वर्गीकरण है, उनका वितरण, जिसका ऑक्साइड प्रजाति है तो वो कौन से महाद्वीपों में पाई जा रही है, निग्रोइड्स है वो जैसे अफ्रीका में पाए जा रहे हैं तो वो कहाँ पाए जा रहे हैं, मंगलोइड्स हैं जो कि जापान है, चीन है, इधर पाए जाते हैं। तो मंगलोइड जनजाति जो है, जो प्रजाति है वो कहाँ पाई जाती है और उनका वितरण जो है वो किन कारकों द्वारा प्रभावित है, इनका जो अध्ययन जो है किया जाता है वो भौगोलिक पृष्ठभूमि में किया जाता है। किसी प्रदेश विशेष का भौगोलिक वातावरण वहाँ पर निवास करने वाले मानव की विभिन्न क्रियाओं उसके प्रजाति गुणों को भी प्रभावित करता है।
कोई भी जो प्रजाति है उसके जो शारीरिक गुण है या उसके मानसिक गुण है वो उसके भौतिक वातावरण से प्रभावित होते हैं। जैसे निग्रोइड जनजाति है, उनका रंग जो है वो काला है, उनका शारीरिक विकास अधिक नहीं हो पाता। तो इसकी एक वजह ये है कि वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा है, वहाँ उष्ण जलवायु वाला क्षेत्र है, जो कि इस प्रकार से उनका जो विकास है उसको प्रोत्साहित नहीं करता बल्कि अवरुद्ध करता है। अधिक जो सूर्य की जो तेज़ किरणें हैं, सूर्य वहाँ पे सीधा चमकता है तो उसकी वजह से वहाँ पे चमड़ी का जो रंग है वो भी काला होता है। तो वहाँ की जो परिस्थितियाँ हैं वो भी उनके जो मानसिक गुण यहाँ तक मानसिक गुण है, शारीरिक गुण उन सभी को प्रभावित करता है और इसका अध्ययन दोनों विषयों में प्रमुखता से किया जाता है। अतः मानव भूगोल मानव विज्ञान में, मानव भूगोल में मनुष्य की विभिन्न गतिविधियों के अध्ययन में एक दूसरे के साथ जो है वो जुड़े हुए विषय हैं। अगला हम देखते हैं भूगोल एवं सैन्य विज्ञान किस प्रकार संबंधित है। सैन्य विज्ञान जैसा पता चल रहा है जो कि सेना से सामरिक जो महत्व का विषय है। विभिन्न देशों की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं, भौगोलिक स्थिति, वातावरणीय दशाओं, भौतिक मानवीय संसाधनों, जनसंख्या, सुरक्षा, सीमा सीमा आदि का अध्ययन सैन्य विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। किन्हीं देशों के मध्य युद्ध मोर्चों का निर्धारण उस क्षेत्र विशेष की भौतिक दशाओं, स्थिति, जलवायु, स्थलाकृति, जल, वन आदि के ज्ञान के आधार पर किया जाता है। इसका ज्ञान हमें भूगोल से प्राप्त होता है। सैन्य क्रियाओं के सुचारू रूप से संचालन के लिए हमें मानव भूगोल की सहायता लेनी पड़ती है। सैन्य विज्ञान में क्या अध्ययन करते हैं? किसी देश की सीमा है, सुरक्षा है, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ किस प्रकार की हैं, भौगोलिक स्थिति किस प्रकार की, इनका अध्ययन किया जाता है। और कोई भी देश है उनके मध्य जो युद्ध है या सीमाएँ हैं उनका निर्धारण उस क्षेत्र विशेष की भौतिक दशाओं से, वहाँ की जलवायु से प्रभावित होता है। और यदि इनका ज्ञान नहीं होता तो सैन्य कार्य संभव नहीं है, सामरिक महत्व कार्य नहीं किए जा सकते। अतः सैन्य क्रिया सैन्य क्रियाओं के सुचारू रूप से संचालन के लिए हमें मानव भूगोल सहायता लेनी पड़ती है। उस क्षेत्र विशेष की भौगोलिक परिस्थितियों का ज्ञान हमें मानव भूगोल से ही प्राप्त होता है। स्थलाकृतिक मानचित्रों का उपयोग दोनों विषयों में समान रूप से किया जाता है। अतः दोनों विषय एक दूसरे के पूरक माने जाते हैं। भौगोलिक सूचना तंत्र यानी कि जीआईएस ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, विश्व स्थितिगत यंत्र यानी कि जीपीएस तथा उपग्रहों की सहायता से भौगोलिक जानकारी प्राप्त होती है। भारत में सैन्य उपयोग के लिए जो है वो प्रथम जो उपग्रह है वो कार्टोसेट जो है वो छोड़ा भी जा रहा है, जो कि सैन्य कार्य के लिए प्रयोग में लिया जाएगा।
तो आज हमने देखा कि अन्य जो सामाजिक विज्ञान थे उनके साथ में मानव भूगोल किस प्रकार संबंधित है, किस प्रकार ये आपस में अंतर संबंधित है और एक दूसरे के पूरक हैं। धन्यवाद।